आइसक्रीम खाना ना हम सबको अच्छा लगता है, लेकिन इसे बनाने में ना बड़ी आलस आती है क्योंकि कभी हमें फ्रेश क्रीम नहीं मिलता है तो कभी codence milk. लेकिन आज की आइसक्रीम में हमें ऐसे कुछ नहीं चाहिए, घर की जो अवेलेबल है वो चीज़ में बनाएंगे mango stick icecream. इसे देखने के लिए ज़रूर मेरे साथ बने रहिए। मैं रश्मि स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल states flavor पर। आज की अगर सिंपल सी रेसिपी आपको पसंद आई तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक सर और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बिल्कुल ना भूलें। Mango stick icecream बनाने के लिए बहुत ही कम ingredients की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे मैं दो आम की पल्प निकाल के रखी हूँ और ये 50 ग्राम्स milk powder है, कोई भी ब्रांड का आप ले सकते हैं। और ये टेस्ट वाइज मैं यहाँ पे टू tbsp शक्कर लेके रखी हूँ, आपके हिसाब से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और मैं इधर एक ग्लास चिल्ड मिल्क लेके रखी हूँ, जितनी रिक्वायर होगा हम उतनी यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हमें ये सारे चीज़ को मिला के ब्लेंड करना होगा। तो चले फिर ब्लेंड करते हैं। ब्लेंडिंग के लिए तो हमें एक ब्लेंडिंग जार की ज़रूरत है, तो मैं इसमें आम की पल्प डाल रही हूँ। फिर हमें इसमें ऐड कर लेंगे हमारे milk powder. Milk powder में इसका टेक्सचर बहुत ही क्रीमी आता है, आप जब ट्राई करेंगे तो आपको ज़रूर पता चलेगा। अब इसमें ऐड करेंगे शक्कर। अब हमें इसमें दूध ऐड करना है, लेकिन थोड़ा सा, क्योंकि वैसे मैंगो से तो जूस निकलता ही है। अब ब्लेंड करते हैं। ये देखिए, ये ब्लेंड करने के बाद कुछ इस तरह से इसकी नज़रिया है। आप देख सकते हैं ना ज़्यादा गाढ़ी है ये और ना ही ज़्यादा पतली है। अब हम इसमें क्या करेंगे ना, आइसक्रीम जो मोल्ड आता है ना उसमें लेना है और अभी इस आइसक्रीम जमाने के लिए रखेंगे इसके अंदर। ये देखिए मेरे पास इस तरह से एक आइसक्रीम मोल्ड है। अगर आप ये लेना चाहते हो तो ऑनलाइन से ले सकते हैं, डेढ़ सौ दो सौ पे आपको मिल जाएगा। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप छोटा सा जो ग्लास आता है ना स्टील वाला, आप उसमें भी जमा सकते हैं, या फिर जो पेपर ग्लास आता है उसमें भी आप जमा सकते हैं। ऐसे नहीं कि नहीं होगा, या कोई कटोरी में भी जमा सकते हैं। ये देखिए, आपसे बात करते करते मैं पूरी मोल्ड में आइसक्रीम भर दिया है। अब ना बारी है उसको कवर करने के लिए, तो हमें चाहिए फॉयल, जो मैंने छोटे छोटे पीस में कट कर दिया है उसकी साइज़ को देख के। इसमें क्या होता है ना, आइस क्रिस्टल नहीं जमता है। तो ये देखिए मैं छोटे छोटे पीस में कट की है। अब इसको ढक लेंगे। फिर हमें क्या करना है ना, चाकू की हेल्प पे थोड़ा सा हमें होल करना है ताकि जो हमारी आइसक्रीम का स्टिक है उसके अंदर आराम से जाए। तो ये देखिए मैं थोड़ी सी होल किया है। अब जो हमारा जो आइसक्रीम स्टिक है इसके अंदर डालेंगे और बंद कर देंगे टाइट से। इस तरह से मैंने सारी फॉइल लगा के कवर कर लूँगी। तो मैं एक दोबारा दिखा देती हूँ आपको। तो ये तो आपने देख लिया किस तरह से होता है। तो मैं एक ग्लास में भी भर के आपको दिखाऊंगी ताकि आपको पता चल जाएगा कि ग्लास में भी अगर हम आइसक्रीम जमाएंगे तो कैसे जमाएंगे। आपको स्टील की एक छोटा सा ग्लास लेना है और उसमें हम आइसक्रीम को डालेंगे। जिस तरह मोल्ड को हमने फॉइल में कवर किए थे ना, सेम उसको भी, ग्लास को भी हमें कवर कर लेना है। अगर आइसक्रीम जो स्टिक है वो लगा सकते हैं, अगर स्टिक नहीं है तो आप एक स्पून की हेल्प से भी लगा सकते हैं। तो स्पून की जो लास्ट पार्ट है वो लगाना है, लेकिन मैं अभी नहीं लगा रही हूँ क्योंकि थोड़ी जमने के बाद लगाने से क्या होता है ना, सेंटर पे रहता है स्पून, वरना ये कोने पे चला जाता है तो पकड़ने में थोड़ा दिक्कत होता है। तो ये देखिए हमारे मोल्ड सारे तो तैयार है। अभी फ्रीज़र पे हम रख लेते हैं सात आठ घंटे के लिए जमाने के लिए, फिर देखते हैं ये कैसे बना है। सात आठ घंटा हो गया है, हमारी आइसक्रीम भी बिल्कुल अच्छे से बन गया है। अब देखते हैं, लेकिन दो मिनट रखेंगे इसको ताकि आराम से निकल आए।
तो ये देखिए गाइस, हमारी आइसक्रीम कैसे बन के तैयार हो गया है। बिल्कुल क्रीमी एंड थिक में नज़र आ रहा है ये, कोई भी आइस क्रिस्टल नहीं है। बहुत ही टेस्टी लगा है ये आइसक्रीम। आप भी इसे घर में एक बार ज़रूर ट्राई करें, जो घर की चीज़ में अवेलेबल है उसमें बन जाता है। बच्चों के साथ ही गर्मी के मौसम पे ये सिंपल वाला आइसक्रीम एंजॉय कीजिए। अगर आज की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए ना भूलें। बेल आइकन को हिट करके ऑल पे सिलेक्ट कर लेना ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। फिर मिलते हैं दोस्तों इस तरह से एक सिंपल सी और नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.